आज से लगभग साढ़े आठ सौ साल पहले थर्टीन्थ और फोर्टीन्थ सेंचुरी के आसपास Mongolia के सबसे मशहूर एम्परर changez khan, जिसने दुनिया के सबसे बड़े साम्राज्य मंगोलियन एम्पायर की नींव रखी। मंगोलियन एम्पायर एक टाइम पर इतना बड़ा था कि ये चाइना से मिडिल ईस्ट और यहाँ तक कि यूरोप तक फैला हुआ था। तो आखिरकार जिसे दुनिया एक क्रूअल एम्परर की तरह जानती थी और यहाँ तक उसने अपने राज में चालीस मिलियन से भी ज्यादा जानें ली थी, फिर भी उसने कौन से ऐसे फैसले लिए थे जिससे काफी लोग उसे मसीहा मानते थे। और तो और एक टाइम पर जिस मंगोलियन एम्पायर का बोलबाला पूरी दुनिया में था, उसका वजूद खत्म कैसे हो गया। और तो और जिस changez khan से पूरी दुनिया इतना खौफ खाती थी, लेकिन फिर भी उसकी मौत के बाद उसकी बॉडी क्यों आज तक एक बहुत बड़ी Mystery है। तो आज इस वीडियो में बात करेंगे हम changez khan के बारे में, जिसे पूरी दुनिया changez khan के नाम से जानती थी, पर यह नाम changez khan को सिर्फ एक ऑनर में ही दिया गया था, जिसका मतलब था यूनिवर्सल रूलर। हालांकि changez khan का असली नाम तेमुजिन था, जिसका जन्म Mongolia की बॉर्जिगिन ट्राइब में हुआ था, जहां changez khan के पिता यसुजी अपने ट्राइब के काफी रेस्पेक्टेड लीडर थे, लेकिन राइवल ट्राइब के टाटर लीडर्स ने जहर देकर उन्हें मरवा दिया था, जिसकी वजह से इतनी कम उम्र में ही changez khan को ट्राइब की पॉलिटिक्स में शामिल होना पड़ गया था और इसी वजह से कम उम्र में ही उनके अंदर लीडरशिप एबिलिटीज आ गई थी। और इस घटना के कुछ सालों बाद ही changez khan ने टाटर्स से बदला लेने की ठान ली और जिसकी वजह से changez khan ने ट्राइब के काफी लोगों को अपनी तरफ इन्फ्लुएंस कर लिया और अपनी ट्राइब के साथ मिलकर टाटर आर्मी को बुरी तरह मारकर टाटर ट्राइब के लोगों को बंदी बना लिया। इसके अलावा changez khan अपने फादर के मौत के बदले की आग में ये ऑर्डर देते हैं कि टाटर ट्राइब की सभी कैदियों को मरवा दिया जाए। changez khan के इस मिलिट्री कॉन्क्वेस्ट के बाद ही मंगोल्स में मौजूद जितनी भी ट्राइब थी, सभी के बीच changez khan काफी ज्यादा पॉपुलर हो गए थे। इसीलिए साल बारह सौ छह से ही धीरे धीरे करके Ghenghis Khan ने सारी Mongol ट्राइब को यूनाइट करके खुद मंगोल्स के एम्परर बन गए। लेकिन पूरे Mongolia में राज करने के बावजूद भी Ghenghis Khan सिर्फ यहीं पर नहीं रुके, बल्कि अब उसने अपने एम्पायर को और बड़ा करने का फैसला कर लिया, जिसके लिए changez khan ने अपनी ही लीडरशिप में आसपास के देशों में भी कब्जा करना शुरू किया, जिसके लिए Mongol आर्मी दूसरे साम्राज्य को समझौता भेजती थी कि या तो वो सरेंडर कर दें और उनकी जान बख्श दी जाएगी, और अगर उन्होंने रेजिस्ट करने की कोशिश करी तो वो सभी को बुरी तरह मार देंगे। इस टेक्निक का फायदा उठाते हुए Ghenghis Khan और उसकी मिलिट्री ने नॉर्थ चाइना से सेंट्रल एशिया और यहाँ तक कि पर्शिया और यूरोप के भी हिस्सों पर कब्जा करके नींव रखी itihaas के सबसे बड़े साम्राज्य मंगोलियन एम्पायर की। उस टाइम पर changez khan का खौफ पूरी दुनिया में इतना बढ़ चुका था कि लोग सिर्फ उसका नाम सुनकर ही डर जाते थे, क्योंकि changez khan अपनी एनिमी को इतनी ब्रुटैलिटी से मारता था कि हर कोई Mongol से खौफ खाने लग गया था। इसी वजह से साल बारह सौ इक्कीस के करीब सीज ऑफ निशापुर बैटल के दौरान, जो कि आज के टाइम पर ईरान का हिस्सा है, वहीं मंगोल्स आर्मी ने सीजापुर पर आग के गोले और दूसरे डेडली वेपन से हमला कर दिया। इस बैटल के दौरान निशापुर में कोई भी जिंदा नहीं बचता कि इसीलिए Mongol आर्मी ने इंसान को तो छोड़ो, निशापुर के जानवरों तक को मौत के घाट उतार दिया। और यहाँ तक निशापुर में एक लाख सत्तर हजार से भी ज्यादा आम जनता के सामने ही एक दूसरे की गर्दनें काट दी गई। लेकिन Mongol सिर्फ यहीं पर नहीं रुके, बल्कि उन्होंने इन मरे हुए लोगों की खोपड़ियों को इकट्ठा करके उनसे तीन पिरामिड्स बनवाए, जिसमें से एक पिरामिड मर्दों, दूसरा औरतों और तीसरा बच्चों की खोपड़ियों से बनाया गया था। मंगोल्स आर्मी ने इतनी ज्यादा ब्रूटैलिटी सिर्फ इसी वजह से दिखाई थी ताकि वो पूरी दुनिया के सामने अपना खौफ पैदा कर सके। एक एस्टिमेट के हिसाब से changez khan ने अपनी पूरी लाइफ में इन कॉन्क्वेस्ट के दौरान ही चालीस मिलियन से भी ज्यादा लोगों को मौत के घाट उतरवा दिया था, जो कि उस टाइम पर वर्ल्ड पॉपुलेशन का ग्यारह परसेंट हिस्सा था। लेकिन भले ही दुनिया की नजर में changez khan एक बहुत ही खतरनाक एम्परर था, पर बहुत से लोग आज भी उसे हीरो से कम नहीं मानते, स्पेशली चाइना और Mongolia के लोग, क्योंकि changez khan के किए गए कुछ फैसले आज भी काफी बेहतरीन माने जाते हैं। भले ही changez khan अपने एनिमी के लिए काफी सख्त एम्परर था, लेकिन उसके इतने बड़े साम्राज्य में उसने रिलीजन, कल्चर और मान्यताओं को लेकर कभी भी भेदभाव नहीं किया। इसीलिए उसके साम्राज्य में सभी लोगों को अपना रिलीजन फॉलो करने की पूरी फ्रीडम थी। इसके अलावा वो इन अलग-अलग रिलीजियस लीडर को अपने एडमिनिस्ट्रेशन में भी इंक्लूड करता था, क्योंकि वो अच्छे से जानता था कि जिस तरफ भी ये रिलीजियस लीडर रहेंगे तो बिना वायलेंस के ही उनके फॉलोअर्स भी उसी को सपोर्ट करेंगे। इसीलिए changez khan ने कई बार अपने कॉन्क्वेस्ट के दौरान मस्जिद, चर्च और टेम्पल जैसे वर्शिप प्लेसेस को प्रोटेक्ट करने का भी फरमान दिया था। इसके अलावा changez khan ने अपने इतने बड़े एम्पायर में लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने के लिए यासा सिस्टम बनाया था, ताकि वो सभी कल्चर्स के लोगों को एक रूल के अंदर इक्वालिटी के साथ मैनेज कर सके। और तो और इस सिस्टम के अंदर हर कल्चर के कस्टम के हिसाब से उन्हें अपने रीजन में रूल्स बनाने की भी आजादी थी। इसके अलावा भले ही आज तक कोई ऐसा एम्परर नहीं आया जो कि changez khan को हरा सका, लेकिन साल बारह सौ सत्ताईस में घोड़े से गिर जाने की वजह से changez khan की मौत हो जाती है। लेकिन फिर भी आज भी किसी को ये नहीं पता था कि कहां पर है changez khan की कब्र, क्योंकि changez khan ने अपनी जिंदगी के दौरान एक ऐसा आदेश दिया था कि उसकी मौत के बाद किसी को भी ये ना पता चल सके कि उसको कहां दफनाया गया है। इसी वजह से काफी लोग ये भी मानते हैं कि जिस जगह पर changez khan को दफनाया गया था वहां पर मंगोल्स की सेना ने उस जगह के ऊपर पूरी की पूरी नदी का रुख ही मोड़ दिया था ताकि changez khan की कब्र नदी की गहराइयों में कहीं खो जाए। और Mongol आर्मी के जिन लोगों ने ऐसा किया था उनको Mongol की सेना की दूसरी टुकड़ी ने मार दिया था और उस आर्मी की दूसरी टुकड़ी को तीसरी टुकड़ी ने मार दिया था, ताकि कभी भी इस बात का खुलासा तक ना हो पाए कि कहां थी आखिरकार changez khan की कब्र। changez khan की मौत के बाद मंगोलियन एम्पायर चार खानेट्स में डिवाइड हो जाता है, जहां पर अलग अलग रीजन में changez khan के डिसेंडेंट टेक ओवर कर लेते हैं, जिसके वजह से Mongol एम्पायर अपनी सबसे बड़ी ताकत सेंट्रलाइज्ड गवर्नमेंट खो देता है। इसके अलावा उनके एम्पायर में फ्लड, फेमाइन, ड्रॉट और ब्लैक डेथ भी एक काफी बड़ी वजह बनती है Mongol एम्पायर की फॉल की। और तो और तुर्किया में ऑटोमन एम्पायर और चाइना की मिंग डायनेस्टी की तेजी से बढ़ते कंट्रोल के बाद Mongol एम्पायर पूरी तरह से कोलैप्स कर जाती है। और एक टाइम पर जिस मंगोलियन एम्पायर का बोलबाला पूरी दुनिया में था उसको गुमनामी के अंधेरे में खोना पड़ता है। तो आपके हिसाब से changez khan एक हीरो था या विलन? अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलिए।